Hello friends, welcome to nurse दीदी। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे बुखार के बारे में। बुखार आपने सुना तो होगा ही। आपने कभी सोचा है बुखार के टाइम पे आपका शरीर इतना गर्म क्यों हो जाता है? नहीं, कोई बात नहीं, आज हम आपको बताएंगे ऐसा क्यों होता है। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें और वीडियो को बिना स्किप करे पूरा देखें, क्योंकि आधा अधूरा ज्ञान सेहत के लिए हानिकारक होता है। बुखार, फीवर, टेम्परेचर, pyrexia एक्सेट्रा नाम वाले इस बला के बारे में तो बच्चा बच्चा जानता है। कल आपने भी दोस्तों कभी ना कभी बचपन में बुखार का बहाना बनाकर स्कूल से छुट्टी की होगी और टीवी के सामने पूरा दिन मस्ती की होगी। आपका तो पता नहीं दोस्तों, मैंने तो ये कई बार किया है। अब आते हैं बुखार पे। बुखार कभी सोचा है आपने बुखार क्या होता है? नहीं तो कोई बात नहीं दोस्तों, मैं बताती हूँ। एक्चुअली बुखार का सीधा सीधा मतलब है आपकी बॉडी का टेम्परेचर नॉर्मल से ज़्यादा हो जाना। नॉर्मल कितना होता है? Normal 98.6 degree Fahrenheit and 37 degree Celsius normal temperature होता है हर बॉडी का। बट बॉडी का टेम्परेचर हमेशा कांस्टेंट नहीं होता, वो हमारे एनवायरनमेंट के हिसाब से, जैसे कि सर्दी और गर्मी के हिसाब से थोड़ा बहुत फ्लैक्चुएट होता रहता है, कम ज़्यादा होता रहता है। इसीलिए मेडिकल प्रैक्टिस में अबाउट 100 डिग्री टेम्परेचर को ही ट्रू फीवर माना जाता है या कंसीडर किया जाता है। अब आपको इतना तो पता चल चुका होगा कि बुखार का सीधा सीधा मतलब है बॉडी टेम्परेचर का बढ़ जाना। बट बॉडी टेम्परेचर बढ़ता क्यों है? हमारा शरीर आखिर इतना गर्म क्यों होता है? और कभी-कभी तो इतना गर्म कि हमारा चलना भी मुश्किल हो जाता है। एक्चुअली दोस्तों, जब हमारे शरीर में हानिकारक वायरस, बैक्टीरिया या कोई भी जर्म्स, फॉरेन पार्टिकल्स एंट्री करता है तो हमारी बॉडी अपने आप ही अपनी बॉडी का टेम्परेचर इंक्रीज़ कर देती है, बढ़ा देती है, जिससे कि क्या होता है कि बॉडी टेम्परेचर बढ़ने की वजह से जो भी वायरस, बैक्टीरिया होते हैं हमारे शरीर में वो ख़त्म हो जाते हैं, डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, मर जाते हैं। और ऐसा क्यों होता है? क्योंकि वो इतना टेम्परेचर सहन नहीं कर पाते, टॉलरेट नहीं कर पाते और हमारी बॉडी उसकी वजह से सेफ हो जाती है। अब ये सब कैसे होता है भला? ये सब हमारे ब्रेन का कमाल है, हमारे ब्रेन की वजह से ये सब पॉसिबल हो पाता है। हमारे ब्रेन का एक पार्ट हाइपोथैलेमस इस सब चीज़ को रेगुलेट करता है। उसे हम किस नाम से जानते हैं? हीट रेगुलेटिंग सेंटर के नाम से। हीट रेगुलेटिंग सेंटर यानी हाइपोथैलेमस हमारी पूरी बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट करता है। तब जब उसे इंक्रीज़ करना होता है तो उसे इंक्रीज़ करता है, जब डिक्रीज़ करना होता है तो उसे डिक्रीज़ करता है। अब आप कहेंगे कि हाइपोथैलेमस को कैसे पता चलता है कि कब इंक्रीज़ करना है, कब डिक्रीज़ करना है? एक्चुअली इसका भी एक सिस्टम है। क्या सिस्टम है? इम्यूनिटी सिस्टम। इम्यूनिटी सिस्टम यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता जो हमारे शरीर में हमेशा प्रेजेंट होती है। जब भी हमारे बॉडी के अंदर कोई भी फॉरेन पार्टिकल, बाहर से कोई भी हार्मफुल बैक्टीरिया वायरस बॉडी के अंदर एंट्री करता है तो सबसे पहले हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को पता लग जाता है कि कोई घुसपैठिया हमारे शरीर के अंदर घुस आया है और हमला करने वाला है। तो वह दूसरों को खबर करने के लिए एक पायरोजन नाम का बायोकेमिकल सब्सटेंस को रिलीज़ करता है, छोड़ता है। और पायरोजन का काम क्या होता है? दूसरों को खबर करना। वो एक दूत की तरह काम करता है, यानी वो दूसरों को खबर करता है। दूसरे यानी सबसे पहले वो कहाँ जाता है? ब्रेन के अंदर, हाइपोथैलेमस के पास। किसके थ्रू जाता है? वो ब्लड के थ्रू ट्रेवल करके हाइपोथैलेमस तक पहुंचता है। और हाइपोथैलेमस में कुछ खास किस्म के रिसेप्टर्स प्रेजेंट होते हैं, जो पायरोजन क्या करता है, वहाँ उन रिसेप्टर्स पर बाइंड कर जाता है और हाइपोथैलेमस समझ जाता है कि कोई वायरस, बैक्टीरिया या कोई फॉरेन पार्टिकल हमारी बॉडी के अंदर घुस चुका है, तो उसे भगाने के लिए, उसे मारने के लिए बॉडी का टेम्परेचर इंक्रीज करना पड़ता है। उसके बाद हमें पता चलता है, हम अवेयर हो जाते हैं और क्या करते हैं, फिर फटाफट से कोई दवाई लेते हैं या डॉक्टर के पास जाते हैं। कुछ वायरस बैक्टीरिया तो हमारी बॉडी की हीट की वजह से ही मर जाते हैं, बाकी जो थोड़े स्ट्रॉन्ग होते हैं वो कैसे मरते हैं, जब हम मेडिसिन लेते हैं तब वो मेडिसिन या दवाई उनके साथ फाइट करती है, देन उनको भी मार भगाती है, उसकी वजह से वो हमारी बॉडी को सेव कर देते हैं। फिर हमारी बॉडी का टेम्परेचर भी नॉर्मल हो जाता है। तो इससे ये बात तो प्रूव हो जाती है कि बॉडी टेम्परेचर बढ़ना आपके लिए अच्छी बात भी हो सकती है। तो दोस्तों, आज के बाद अगर आपकी बॉडी टेम्परेचर इंक्रीज़ हो या बुखार आए तो आप समझ जाना कि किसी फॉरेन पार्टिकल यानी वायरस बैक्टीरिया ने आपके शरीर पर हमला किया है, कोई घुसपैठिया अंदर घुसाया है और आपका इम्यूनिटी सिस्टम काम कर रहा है। तो फटाफट से कोई दवाई लें और अपनी बॉडी को भी आराम दें, क्योंकि अपनी बॉडी को काम करने के लिए भी आराम की ज़रूरत होती है। तो इसलिए डॉक्टर से सलाह लें और इंजॉय करें लाइफ को, मज़े करें। तो दोस्तों, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।